तो हेलो गाइस, कैसे आप सभी लोग, स्वागत है एक और न्यू गेम प्ले में। और आज हम दोबारा से खेलने जा रहे हैं last day rules survival. और जैसे कि आज का वीडियो भी होने वाला है रेड स्पेशल। तो दोस्तों जैसे कि आपको याद ही होगा कि इस बेस पे मैंने पहले भी रेड की थी, तो इसीलिए मुझे इस बेस का पूरा डिज़ाइन पता है। तो इसलिए मैं मेरे टीममेट को साथ में लेकर आया हूँ कि यार चलो एक बेस मुझे पता है उस पर रेड करेंगे। और ये छोटा बेस है, इस पर इसलिए कोई रेड भी नहीं किया है अभी तक। इस पर हमने ही रेड की थी पहले, आपको पता ही होगा, आपने वीडियो में देखा होगा इस बेस को। तो उसके बाद में मुझे इसका डिज़ाइन पूरा पता चल गया था अंदर का, तो इसलिए अब यहाँ पे कैबिनेट है इसके अंदर। तो चलो इस वाल को तोड़नी पड़ेगी हमें। अब बाहर से तोड़ो या अंदर से कोई फ़र्क नहीं पड़ता, तो इसलिए मैं अंदर से तोड़ता हूँ इसको। अब दोस्तों यहाँ पे मुझे ऐसा लग रहा था कि मतलब मेरा टीममेट चाहता था कि इस वाल को मैं बाहर से तोड़ूँ, लेकिन मैंने सोचा यार अंदर से तोड़ देते हैं। अब मुझे तो इस बेस का पूरा डिज़ाइन वैसे ही याद हो गया क्योंकि मैं पहले इस पर रेड करके गया था। तो अभी मेरे पास में टोटल दो बम बाकी रह गए, तो दोनों बम भी लगा देता हूँ, लेकिन मेरे हिसाब से दो बम में ये वाल नहीं टूटेगी। अब यहाँ पे मेरी थोड़ी नेट प्रॉब्लम हो रही थी, इसी वजह से मतलब मैं बम लगा रहा था, उसके बाद में थोड़ी देर बाद चल रहे थे वो, और जो मेरा टीममेट भागता हुआ दिखाई दे रहा है और आगे नहीं बढ़ रहा है, ये सारी नेट की प्रॉब्लम हो रही है अभी। तो चलो यार अभी हम फिलहाल बॉम्ब तो काफ़ी कम लेकर आए थे क्योंकि यार बंदे काफ़ी एक्टिव है इस सर्वर में, तो इसीलिए अब बॉम्ब ख़त्म हो गए, तो मेरा टीममेट जाके Bomb लेकर आएगा, तो इतनी देर हमें रुकना पड़ेगा।
Follow me.
लेकिन कोई दिक्कत नहीं है कि मतलब मेरा टीममेट ले आएगा बॉम्ब और हमारा बेस पास में ही है। तो मेरे टीममेट का ज़्यादा पास में है इस घर से बेस, और मेरा इससे भी थोड़ा दूर है, तो इसलिए मेरा जो टीममेट है ये अपने घर से बॉम्ब ले आएगा। तो अभी इसके पास में एक बॉम्ब तो है, तो इसने मुझे दिया है, तो चलो एक बॉम्ब और लगा देते हैं, लेकिन मुझे पता है कि यार वाल तो नहीं टूटेगी एक बॉम्ब से। अब यहाँ पे मेरा टीममेट चाहता था कि मैं बॉम्ब बाहर की वाल पे लगाऊँ, लेकिन अंदर की वाल की हेल्थ कम हो चुकी है, तो इसलिए फ़ायदा इसी में है कि अंदर की वाल पे वापस बॉम्ब लगाए हम लोग। क्योंकि जिस तरह से अभी मेरा टीममेट बता रहा है ना, वो बात सही है कि मतलब हम उस वाल को भी तोड़ सकते हैं, लेकिन यार अगर उस पर लगाए ना तो फिर ज़्यादा बॉम्ब लगाने पड़ेंगे, और इसकी हेल्थ कम हो चुकी है तो इस पर बॉम्ब लगाएंगे तो बॉम्ब हमारे बच जाएंगे। तो दोस्तों जैसे कि अभी इस वाल की हेल्थ कम तो हुई है लेकिन ये टूटी नहीं है, तो इसीलिए अब कोई तरीका नहीं है बिना बॉम्ब के। तो यार ऐसे भी हेल्थ नहीं घट रही है अब इसकी किचन कैफ़े से भी, तो क्योंकि यार ये स्टोन की दीवार है, तो अभी मुझे क्या करना पड़ेगा कि बॉम्ब लाना पड़ेगा। तो बॉम्ब मेरा टीममेट ले आएगा शायद, तो चलो वो चला गया है अभी बॉम्ब लेने के लिए, सीधा अपने बेस में गया है और वहाँ से अब ये बॉम्ब लेकर आएगा। अब दोस्तों अगर अभी हम चाहें ना तो किचन कैफ़े से भी ये बेसल तोड़ सकते हैं, लेकिन इसमें बहुत टाइम लग जाएगा। जैसे कि आप देख रहे हो अभी पंद्रह का डैमेज जा रहा है बेसल पर। अब बात वही है यार कि ऐसे टाइम लगेगा, तो इसीलिए हमें क्या करना पड़ेगा, जो मेरा टीममेट आएगा बॉम्ब लेकर तो हमें सीधा बॉम्ब ही लगाना। तो चलो अभी मेरा टीममेट आ चुका है, गन भी लेकर आया है साथ में।
Supplies are here.
अब यहाँ पे बॉम्ब ले आया है वो दस सिंपल ऑयल बम। तो चलो अब हमारा काम हो जाएगा, ये वाल भी टूट जाएगी मेरे हिसाब से। दस तो बहुत ज़्यादा होते हैं यार, ये तो दो तीन में टूट जाएगी। तो चलो यार अभी मैं बॉम्ब लगा देता हूँ, तो कितने लगाऊँ यार, अभी इसकी हेल्थ थोड़ी बहुत तो बाकी है। तो चलो मैं दो बॉम्ब लगा दिया हूँ। अब उसके बाद में अगर ज़रूरत पड़ेगी तो फिर से बॉम्ब लगा देंगे यार, ज़्यादा बॉम्ब बिगाड़ने की क्या ज़रूरत है अभी फ़िलहाल।
तो अभी थोड़ी सी हेल्थ बाकी है, तो दो बॉम्ब और लगाने पड़ेंगे हमें। तो मैंने अभी फ़िलहाल एक लगाया है क्योंकि यार मैंने सोचा कि यार फिर एक और लगा देंगे, क्या पता वाल टूट जाए एक बॉम्ब में ही। तो चलो हमारी वाल ये टूट चुकी है। तो यार यहाँ पे कैबिनेट, अच्छा तो कैबिनेट मतलब बाद में आई है, मेरा नेट स्लो चल रहा है ना उसी वजह से कैबिनेट बाद में दिखाई दी है हमें। तो दोस्तों रेड करने के बाद में यहाँ पे कैबिनेट में तो हमें कोई खास सामान नहीं मिला है। वैसे इस पर लॉक नहीं था, लेकिन फिर भी यार जितने हमने बॉम्ब लगाए ना उस हिसाब से ये सामान बहुत कम है। लेकिन खैर कोई बात नहीं, हमें तो रेड करनी थी जो हमने कर ली है। सामान मिला नहीं मिला उससे कोई फ़र्क नहीं पड़ता है। तो चलो दोस्तों अभी इस बेस पे तो हमने रेड कर ली है, लेकिन जिस तरह का स्टोन का बेस था ना उस हिसाब से हमें सामान तो वैसा नहीं मिला है। यकीन नहीं हो रहा मुझे तो स्टोन के बेस में इतना सा सामान मिला है। अब यार मेरे हिसाब से आगे बेस होना चाहिए, क्योंकि मैंने जब पहले रेड की थे ना तब वहाँ पे लकड़ी के बेस थे तीन चार, तो अभी एक दो तो होंगे कम से कम। तो चलो सामने एक छोटा सा बेस दिखाई दे रहा है, तो मैंने यार ये सोचा कि मतलब छोटा सा छोटा बेस भी मिलेगा ना उस पर भी रेड करेंगे। अब चाहे से उसमें डोर हो या ना हो तो भी कोई फ़र्क नहीं पड़ता, अगर कैबिनेट भी मिली ना तो कैबिनेट पे भी रेड करेंगे हम लोग। तो चलो चल के देखते हैं कि यार इस बेस में सामान है या नहीं है। तो यार देख लो कि मतलब यहाँ पे नेट प्रॉब्लम हो रही है, तो इसलिए मैं वापस पीछे आ गया। तो ये सीधी सीधी नेट की प्रॉब्लम की वजह से ऐसा हो रहा है कि आगे पीछे हो रहा है थोड़ा गेम। तो चलो यहाँ पे कैबिनेट लगी हुई है, अब देखते हैं इस कैबिनेट में क्या मिलता है। दो बॉम्ब मैंने लगा दिए है, अब इसके टूटने के बाद पता चलेगा कि क्या है और क्या नहीं है इस कैबिनेट में। अब यहाँ पे मेरा टीममेट तो ये चाहता था कि मैं ये जो कैबिनेट वाले घर है ना ये कैबिनेट नहीं तोड़ूँ, क्योंकि यार इनमें कुछ मिलेगा नहीं उसके हिसाब से। लेकिन यार मैंने सोचा कि यार चलो तोड़ देते हैं कैबिनेट भी, इसमें ही थोड़ा बहुत सामान मिलेगा। तो यार यहाँ पे अभी हमने दो बॉम्ब लगाए थे, लेकिन देख लो कैबिनेट की हेल्थ आधी हुई है। तो ये शायद प्रॉब्लम इसलिए आ रही है क्योंकि मेरा नेट स्लो चल रहा है। तो नेट प्रॉब्लम की वजह से हमें बॉम्ब ज़्यादा लगाने पड़ेंगे फ़िलहाल। तो दो बॉम्ब पहले लगाए थे, दो बॉम्ब दोबारा लगा रहा हूँ। अब आप खुद देख सकते हो कि मतलब नोब की बात नहीं है यार, दो बॉम्ब आपके सामने लगाए थे तब कैबिनेट नहीं टूटी थी, और दो बॉम्ब वापस दोबारा लगाए हैं तब कैबिनेट टूटी है। अब इसमें तो खैर कुल मिला के हमें लकड़ी मिली है, कोई फ़र्क नहीं पड़ता। बाकी और बेस देखते हैं। तो यहाँ पे एक और बेस मिला है मुझे। अब मैं काफ़ी दूर आ चुका हूँ वैसे यार। तो यहाँ पे ये बेस मिला है, तो चलो अब इस पर रेड करते हैं हम। अब शायद इसमें कोई ज़्यादा सामान हमें मिल जाए, वैसे मुझे तो यकीन है नहीं यार कि इस बेस में भी हमें सामान मिलेगा। तो यार अभी मेरा टीममेट जो है ना वो बॉम्ब लेकर आ रहा है, क्योंकि यार मैं यहाँ पे आ चुका था और मैंने जब ये बेस देखा तो मैंने अपने टीममेट को मैसेज करके बोला कि यहाँ पे बेस है, तुम आ जाओ फटाफट। तो इसलिए मेरा टीममेट अब बॉम्ब लेकर आया है यहाँ पे। तो इसीलिए मैंने उसको बता दिया था कि यहाँ पे एक लकड़ी का बेस है, उस पर रेड करेंगे। तो उसने पहले तो मना कर दिया कि मतलब लकड़ी के बेस में यार पहले ही कुछ नहीं मिला तो अब क्या मिलेगा। मैंने कहा ब्रो फिर भी एक बार रेड तो करते हैं, जो मिलेगा वही ठीक है। तो उसने कहा चलो ठीक है। तो अभी यहाँ पे फर्नेस लगा हुआ है, तो फर्नेस में एक बार चेक कर लेता हूँ क्या क्या है। तो यार मेरा नेट स्लो है, इसी वजह से काफ़ी देर लग रही है।
तो जितनी देर में मैं फर्नेस का सामान निकालता ना, उतनी देर में मेरे टीममेट ने फर्नेस को खाली ही कर दिया, मतलब सारा सामान कलेक्ट कर भी लिया है। और यहाँ पे अभी थोड़ा बहुत सामान मेरे टीममेट ने छोड़ दिया यार, उसका नेट तो फास्ट चल रहा है लेकिन फिर भी उसने सामान थोड़ा बहुत छोड़ दिया है जो उसको ज़रूरी नहीं लगा, इसीलिए। तो यहाँ पे उसने कैबिनेट भी लगा दी है अपनी। तो अभी यहाँ पे मुझे पता नहीं क्या लूट मिली है, लेकिन जो भी लूट मिली है वो तो वो मुझे ही दे देगा बाद में, क्योंकि हम दोनों के बेस तो मिले हुए हैं आपस में। तो चलो अभी आगे के बेस के लिए मैंने उसे बोला था कि आगे भी यहाँ पे अभी बेस है लकड़ी के, तो उन पे भी रेड करेंगे। तो उसने बोला चलो ठीक है, अगर तुम चाहते हो तो रेड करेंगे, कैबिनेट ही अगर होगी तो कैबिनेट को भी तोड़ेंगे। क्योंकि दोस्तों कई बार ऐसे छोटे छोटे जो बेस होते हैं ना, इन पर रेड करने के चक्कर में हमें मतलब अच्छी लूट भी हाथ लग जाती है, और कई बार ऐसा भी होता है कि कैबिनेट में हमें काफ़ी ज़्यादा सामान भी मिल जाता है। तो अभी फ़िलहाल यहाँ पे लॉक है, तो इस बार रेड मैं ही करूँगा, तो इसलिए मैंने इस लॉक वाले डोर पे बम लगा दिया है हैंडमेड। अब दोस्तों हैंडमेड से मैं इसीलिए तोड़ रहा हूँ ये डोर, क्योंकि यार अब आयरन के बेस हमारी नसीब में नहीं है, क्योंकि आयरन के बेस जितने भी थे उन सभी पे रेड हो चुकी है। क्योंकि यार जैसे कि मैंने पहले ही बताया था कि मतलब यार बंदे इतने एक्टिव है इस सर्वर में कि मतलब आयरन के बेस तो छोड़े ही नहीं बंदों ने, पहले ही रेड कर दी उन पे, तो शुरू होते ही ये इकहत्तर घंटों का टाइम, उसके बाद में तुरंत ही रेड कर दी बंदों ने। तो अब तो बात ऐसी हो गई कि मतलब मैप में अब तो लकड़ी के और स्टोन के बेस भी काफ़ी मुश्किल से मिल रहे हैं, हमें इतनी दूर आना पड़ा है लकड़ी का बेस देखने के लिए भी। तो दोस्तों अभी फ़िलहाल मेरा जो टीममेट है वो नॉक हो गया था, लेकिन कुल मिला के मैंने उसे रिवाइव दे दिया है। अब वो सही है, उसने अपनी हेल्थ बढ़ा ली है थोड़ी बहुत शायद, लेकिन अभी तक मुझे ऊपर जाने का रास्ता नहीं मिल रहा है, कहाँ पे सीढ़ी है ये मुझे समझ में नहीं आ रहा है। तो शायद मुझे लगता है कि सीढ़ी है ही नहीं यार ऊपर जाने के लिए, लेकिन इसका सामान ज़रूर ऊपर ही होगा। तो यार मैं सोच रहा हूँ कि अंदर से इसकी एक सेलिंग तोड़ देता हूँ ताकि हमें कुछ रास्ता दिखाई दे, कुछ बेस समझ में आए। अब दोस्तों क्योंकि इस बेस में काफ़ी सारे डोर लगे हुए हैं, अब मैंने सभी डोर को ओपन करके देखा है, लेकिन यार मुझे कहीं पे सीढ़ी दिखाई नहीं दी ऊपर जाने के लिए, मतलब कहीं पे से रास्ता दिखाई नहीं दिया है मैंने जितने भी डोर खोले हैं। तो चलो हम एक काम करते हैं, ये सेलिंग तोड़ देते हैं पहले इसकी, उसके बाद हम चाहेंगे तो वुड लेडर लगा के देखेंगे। तो दोस्तों यहाँ पे जो सेलिंग हमने तोड़ी है ना, वहाँ पे कोई भी सामान नहीं था, लेकिन इतना समझ में आ गया कि ऊपर सामान तो है। तो यहाँ पे मेरा टीममेट कहीं पे ले जाना चाहता, तो यहाँ पे सीढ़ी लगी हुई थी यार, मेरे टीममेट ने पता कर लिया इतनी देर में कि मतलब यहाँ पे सीढ़ी थी। तो यही अच्छी बात होती है कि मतलब जब हम दो होते हैं ना एक साथ, हमारा टीममेट भी होता है, तो फिर उसके बाद क्या है, दो लोगों का दिमाग चलता है यार रेड करने में, तो फिर उसके बाद पता चल ही जाता है और रेड आसान हो जाती है। अब दोस्तों वैसे तो मैंने आप सभी के सामने वीडियो में सभी डोर ओपन करके देखे थे, मुझे कहीं पे सीढ़ी दिखाई नहीं दी, लेकिन अब मुझे समझ में आ रहा है कि मेरा नेट स्लो था ना, उसी वजह से ये हुआ कि मतलब जैसे पहले की रेड में मुझे कैबिनेट भी बाद में दिखाई दी थी, तो उसी तरह से जब मैंने डोर ओपन किया ना तब तक मुझे सीढ़ी दिखाई नहीं दी नेट स्लो की वजह से, और जब सीढ़ी दिखाई देती तब तक डोर ओपन हो चुका था और मैं वहाँ से निकल चुका था। अब दोस्तों इसी तरह से टीममेट का फ़ायदा होता है कि मतलब यार टीममेट काफ़ी बार हमारी इस तरह से हेल्प कर देता है, जैसे कि अभी मेरी हुई कि मतलब उसका नेट अभी तेज़ चल रहा है तो उसको सब कुछ पता चल गया था, उसको सीढ़ी भी दिखाई दे गई।
तो चलो फिलहाल अभी हमने इस बेस पे तो रेड कर लिए, ठीक ठाक हमें लूट भी मिली है, जैसे कि आयरन बार भी मिला है और स्टील बार भी मिला है। तो दोस्तों मैं रैंडम पॉइंट उतरा था और उसके बाद में यहाँ पे मुझे ये बेस दिखाई दिए थे दो तीन, तो इसलिए मैंने मेरे टीममेट को बुलाया था यहाँ पे सारे बॉम्ब लेकर कि जितने भी हमने बनाए हैं ना वो सभी बॉम्ब ले आओ अब, क्योंकि सारे बॉम्ब ख़त्म भी करने हैं और रेड भी करनी है हमें। और यहाँ पे बेस मिल चुके हैं मुझे, ये किस्मत की बात थी कि मतलब बेस मिल गए थे। अब वैसे ऐसे ही बेस मिले हैं, मतलब छोटे मोटे यार, कुछ खास बेस तो मिले नहीं है, लेकिन यार अब जो मिले उन्हीं पर रेड करें, क्योंकि दोस्तों अब ये हमारी मजबूरी हो गई थी कि मतलब यार इतने Bomb बनाए ना तो फिर वो पूरे फालतू चल जाएंगे, क्योंकि हमें भी पता था कि हमारे बेस पे भी रेड होगी, तो उससे पहले हमें भी रेड करनी थी, तो इसलिए जो बेस मिले उन्हीं पे रेड कर देनी चाहिए, फ़ायदा इसी में ही है।
Please turn on voice chat.
वैसे मेरा टीममेट नहीं चाहता था कि ऐसे मतलब सिर्फ कैबिनेट वाले बेस पे रेड करे, क्योंकि इनमें ज़्यादा सामान नहीं मिल सकता, उसे भी पता था और मुझे भी, लेकिन मैंने सोचा कि यार जो मिले वही सही है। तो दोस्तों जैसे कि इस बेस पे डोर नहीं था तो इसलिए सिर्फ कैबिनेट ही थी, तो कैबिनेट को हमने तोड़ा और उसमें हमें सिर्फ स्टोन और वुड ही मिली है। तो चलो अभी आगे बढ़ते हैं, ये एक और बेस है तो यहाँ पे भी हम रेड करेंगे। तो देखते हैं कैबिनेट कहाँ पे है।
Please turn on voice chat.
मुझे पता है कि कैबिनेट ही मिलेगी यहाँ पे भी और कुछ नहीं मिलेगा। हालांकि दोस्तों जिस बंदे का ये बेस है ना उसने यहाँ पे वुड स्टोरेज भी लगाए थे, लेकिन यार डोर पे लॉक नहीं है ना, तो फिर उसके बाद कोई भी बंदा लूट के ले गया होगा वुड स्टोरेज पे, क्योंकि उन पे तो लॉक रहता नहीं है। तो सिर्फ कैबिनेट ही है जिसमें हमें थोड़ा बहुत सामान मिल सकता है। तो चलो देखते हैं अब इस कैबिनेट में क्या मिलता है हमें। यार मैं सोच रहा हूँ थोड़ा बहुत आयरन बार मिल जाए हमें, अब देखते हैं कि क्या मिलता है। वैसे आयरन बार तो नहीं मिला है, हाँ स्टील बार तेईस ज़रूर मिल चुकी है, तो थोड़ा बहुत फ़ायदा हुआ है हमारा, क्योंकि यार दो बॉम्ब ही लगाने पड़े हमें और तेईस स्टील बार मिली है। अब दोस्तों वैसे तो तेईस स्टील बार भी कम नहीं है, क्योंकि आपने देखा होगा कई बार कि मतलब अभी मैंने देखा था थोड़े दिन पहले कि मतलब एक शॉप थी उस पर आयरन बार सेल हो रहा था दो सौ आयरन बार, और वो कितने में बेच रहा था, वो बेच रहा था बीस स्टील बार में दो सौ आयरन बार। तो यार ऐसे ऐसे लोग बैठे हैं जो बीस स्टील बार में दो सौ आयरन बार भी सेल कर रहे हैं, कमाल की बात है। लेकिन दोस्तों अगर बात मुझ पे आए कि मतलब मैंने उस शॉप पे देखा दो सौ आयरन बार, तो यार मैं तो कभी ना लूँ दो सौ आयरन बार बीस स्टील बार में, क्योंकि यार बीस स्टील बार बहुत कीमती होती है। हाँ दोस्तों कोई और ले सकता है वो दो सौ आयरन बार भी बीस स्टील बार में, लेकिन मैं तो नहीं लूँगा, क्योंकि मैं एक दिन में बारह हज़ार आयरन बार भी बना लेता हूँ। तो दोस्तों आज के वीडियो अगर आप सभी को पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। हम मिलेंगे एक और न्यू गेम प्ले में, तब तक के लिए गुड बाय।